रोल्स रोयस की अस्थापना सन 1904 में चारलेट रोल्स और होरिनी रोयस ने कीती है दोनों ने मिलकर कमपनी की पहली कार को बनाया था इस कार को रोल्स रोयस एन एचपी नाम दिया था इसके अलावा कमपनी का भी नाम दोनों के सरनेम से लिया गया है Rolls-Royas कारो के लावा जिट इंजन भी बनाते हैं दुनिया में आपको जितनी भी Rolls-Royas फैटम कार दिखती है वो सभी जर्मनी में ही बनती हैं क्योंकि इसमें तक्रीबन 200 इलमूनियम सेक्षन तीन सो इलेट पार्ट को जर्मनी में कारी गरो द्वारा बेल्ड किया जाता है आपको ये जान कर हरानी होगी कि एक फैटम कार को बनाने के लिए दो महिने का समय लगता है आज दुनिया में जितनी भी रोल फ्रोयस कार दिखती है उन सभी पर कोच लाइन की पैंटिंग केवल एक आदमी करता है जिनका नाम मार्क कोर्ट है ये दुनिया के एक ककेले इसे सक्स हैं जिनके कंदों पर ये जिम्मेदारी है इस पैंटिंग के दोरान उनके पास गलती करने का कोई भी मोका नहीं होता क्योंकि इसे हाथ फे करना होता है और इस गलती को मिटाने का कोई तरीका नहीं होता सन 1946 से पहले रोल्स रोयस की कारो को नई कंपनियां मिलकर बनाती थी उस दोरान रोल्स रोयस केवल 36 और इंजन तयार करता था उसे पार्क याड में खड़ी करता था इसके बाद वड़कर होपल और लंदन की अन्य कंपनियां इस चेचिस पर बाड़ी कबर और अन्य पार्ट लगाते थे रोल्स रोयस दोरा खुद की बनाई हुई पहली कार सिल्वल डाउन थी इसका प्रड़क्शन सन 1949 से लेकर 1955 तक किया गया सन 1971 में दिग्यज कार कंपनी रोल्स रोयस दिवालिय घुफित की गई RB211 जेट इंजन के फाद सुरुवाती समस्याओं के कारण कंपनी में इस समस्या से दो-चार होना पड़ा था जिसके बाद सन 1973 में अलग हिकाई के रूप में मोटर कार ब्योसाय में कंपनी ने कदम रखा आपको रोल्स रोयस के बोनट पर जो उड़ती हुए इंसान का लोगो दिखता है उसे ही स्ट्राइट ओप इस्टे कहा जाता है इसे सन 1911 में कमीशन किया गया था आज के समय में तो ये लोगो प्रियोग किया जाता है उन्हें रीमोट के माद्याम से ग्रील के अंदर किया जाता है इतना ही नहीं किसी भी दुरघटना के समय में ये लोगो अपने आप फ्रेंट ग्रील के अंदर चला जाता है एसा कमपनी लोगों के सम्मान में करती है सन 2003 में रोल्फ्रोयस फैटम को एस किया गया था BMW द्वारा बनाई गई पहली रोल्फ्रोयस कार थी इनमें 44,000 से ज़्यादा कार को नेट सका प्रियोग किया गया था सायद ही कारण है कि फैटम का निर्माण जर्मनी में ही किया जाता है क्योंकि BMW कमपनी जर्मनी की है आपको यह जानकर हैरानी होगी कि और रोल्फ्रोयस ने जब कारों का निर्माण शुरू किया है तब इसे लेकर अब तक तक तकरीबन 60 प्रफंट कारे आज भी सणकों पर महजूद है किसी भी कार निर्माथा के लिए यह सबसे बड़ा गवरों की बात है इससे यह साफ होता है कि रोल्फ्रोयस की कारे कितनी मदबूत और कितनी सांदार होती है जहां दुनिया आदुन्टता के दौर पर सब को तक्नीक और रोबोट के हवाले करता है वहीं रोल्फ्रोयस आज भी इंसानों पर भरुफा करती है आज भी रोल्फ्रोयस का निर्माण इंसानों द्वारा किया जाता है इसके अलावा भी कार के अन्य कई इस्तो वा हैंड मेड ही तयार किया जाता है गाईज अगर वीडियो पहंद आया तो लाइक से तर्श्ट्राइप ठोक के जाना मिलते हैं आपको अगली वीडियो में अब तक के लिए जय हैंद जय भारत